नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tayari Success ke में। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय दिवस के ऊपर। दोस्तों एग्ज़ाम में इस टॉपिक से सवाल बनते हैं, चाहे वो कोई भी क्यों ना एग्ज़ाम हो, एक सवाल आपको ज़रूर देखने को मिलता है। दोस्तों आप मेरा विश्वास कीजिए, अगर ये वीडियो को एक से दो बार आप देख लेते हैं, इसके बाद आपका कोई भी प्रश्न इससे बाहर नहीं जाएगा। और इस वीडियो में जितना भी इम्पोर्टेंट डे का सवाल लिया गया है वो सभी जो इम्पोर्टेंट है और एग्ज़ाम में आते हैं वही वही सारे सवाल है। ऐसा नहीं है कि पूरा ए टू जेड मतलब जनवरी से लेकर दिसंबर तक सभी डे को हम इंक्लूड किए हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों महत्वपूर्ण दिवस में सबसे पहला महत्वपूर्ण दिवस आता है नौ जनवरी जनवरी। तो दोस्तों नौ जनवरी क्या है? नौ जनवरी है प्रवासी भारतीय दिवस यानी एनआरआई डे। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इस दिन महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे और इसी उपलक्ष्य से हम लोग राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाते हैं। दूसरा है दोस्तों दस जनवरी। दस जनवरी को मनाते हैं विश्व हिंदी दिवस। दोस्तों यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा, ये है विश्व हिंदी दिवस। राष्ट्रीय हिंदी दिवस हम लोग अलग मनाते हैं और विश्व हिंदी दिवस अलग मनाते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, दस जनवरी होगा विश्व हिंदी दिवस। नेक्स्ट है चौदह जनवरी, चौदह सॉरी दोस्तों चौबीस जनवरी। चौबीस जनवरी है राष्ट्रीय बालिका दिवस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा। चौदह जो चौबीस जनवरी है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, राष्ट्रीय बालिका दिवस। और पच्चीस जनवरी है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। दोनों ही बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जनवरी से जनवरी से आपको दो को याद रखना होगा जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों आप लोग बारह जनवरी भी याद रखिएगा। बारह जनवरी कौन क्या है? राष्ट्रीय युवा दिवस, ठीक है, वो भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। चार ठो दिवस, चार ठो डे आप लोग अपने पॉइंटों में रखिएगा। एक है नौ जनवरी, दूसरा है दस जनवरी और तीसरा है आपका चौबीस जनवरी और जो चौथा है वो पच्चीस जनवरी। ये अपना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों अट्ठाईस फरवरी। दोस्तों अट्ठाईस फरवरी क्या है? अट्ठाईस फरवरी है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। और दोस्तों राष्ट्रीय जो विज्ञान दिवस है हम लोग सी वी रमन के जन्मदिन के उपलक्ष्य पर मनाते हैं, याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है अट्ठाईस फरवरी। नेक्स्ट है आठ मार्च। दोस्तों इसको स्टार मार्क लगा लीजिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों एक भी सवाल को आप स्किप मत कीजिए, पूरा ध्यान से देखिए। एक भी सवाल ऐसा नहीं है जो मैं बिना जानबूझ के लाया हूँ, मतलब पूरा डीपली एनालिसिस किया हुआ है, उसके बाद ही ये सवाल को यहाँ पर इंक्लूड किया हूँ। तो आठ मार्च है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। नेक्स्ट है बाईस मार्च। दोस्तों बाईस मार्च है विश्व जल दिवस, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। फिर है सात अप्रैल, सात अप्रैल है विश्व स्वास्थ्य दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस है सात अप्रैल। नेक्स्ट है दोस्तों, आप लोग को अगर थोड़ा थोड़ा मैं आपको ट्रिक बताते हुए चलूँगा जैसे आप लोग याद रख सकेंगे। दोस्तों सात सप्ताह के सातों दिन आपको स्वस्थ रहना होगा, इसलिए स्वस्थ स्वस्थ से सातों दिन आपको याद रह जाएगा। सात अप्रैल है स्वस्थ दिवस। नेक्स्ट है चौबीस अप्रैल। दोस्तों चौबीस अप्रैल है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस है चौबीस अप्रैल। फिर नेक्स्ट है एक मई, एक मई है विश्व श्रमिक दिवस, या फिर इसको आप कह सकते हैं विश्व मजदूर दिवस, याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है बारह मई, बारह मई है विश्व नर्स दिवस, याद रखिएगा, और ये यूनाइटेड नेशन की तरफ से मनाया जाता है, इसलिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है बाईस मई, बाईस मई है विश्व जैव विविधता दिवस। दोस्तों आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बाईस मई, बाईस अप्रैल ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। बाईस मार्च पहले, फिर बाईस अप्रैल, फिर बाईस मई। पहले है आपका, पहले क्या होगा, पहले जल दिवस, और बाईस जो अप्रैल है वो है पृथ्वी दिवस, और बाईस मई जो है वो है जैव विविधता दिवस। ये तीनों दिवस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है इक्कीस, इकतीस मई। दोस्तों इकतीस मई को मनाया जाता है तंबाकू निषेध दिवस, तंबाकू डे, या फिर आप कह सकते हैं वर्ल्ड टबाकू डे, ठीक है। तो, तो चलते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल पर। नेक्स्ट सवाल है एक जून। दोस्तों एक जून को मनाया जाता है वर्ल्ड मिल्क डे। और दोस्तों अगर आपसे एक सवाल पूछे कि दूध उत्पादन में विश्व का प्रथम देश कौन सा है, तो आपका राइट आंसर होगा भारत, याद रखिएगा। नेक्स्ट है पाँच जून। दोस्तों पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। नेक्स्ट है आठ जून, और आठ जून को मनाया जाता है विश्व महासागर दिवस, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो आपका जून में याद रखना है वो रखना है सत्रह जून। दोस्तों सत्रह जून है मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस, मतलब जो जो स्थान मरुस्थल में जो बदल रहा है उसका रोकथाम कैसे करें, उसको इंसानों को कैसे जागरूक बनाएं, उसके लिए मनाया जाता है मरुस्थलीकरण मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस, याद रखिएगा। फिर है दोस्तों 21 जून। 21 जून वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और 21 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट सवाल है 1 जुलाई। दोस्तों 1 जुलाई को मनाया जाता है डॉक्टर्स डे, और डॉक्टर्स डे मनाया जाता है डॉक्टर विधान चंद्र रॉय के जन्मदिन के उपलक्ष्य पर, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है डॉक्टर विधान चंद्र रॉय। नेक्स्ट है 4 जुलाई। दोस्तों 4 जुलाई को मनाया जाता है अमेरिका स्वतंत्रता दिवस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, अमेरिका स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है 4 जुलाई को। नेक्स्ट है 11 जुलाई। दोस्तों 11 जुलाई को मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस। और दोस्तों जन अगर पूछिए कि किस देश की जनसंख्या सर्वाधिक है तो सबसे ज़्यादा सर्वाधिक जो जनसंख्या वाला देश है वो है चीन, भारत दूसरा है और क्षेत्रफल के हिसाब से सातवां है, याद रखिएगा। विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है 11 जुलाई को। फिर दूसरा है 18 जुलाई, और 18 जुलाई को मनाया जाता है नेल्सन मंडेला दिवस। दोस्तों ये नेल्सन मंडेला कौन है? दक्षिण अमेरिका के राष्ट्रपति, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों 26 जुलाई। दोस्तों 26 जुलाई को मनाया जाता है करगिल विजय दिवस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, करगिल विजय दिवस है 26 जुलाई। नेक्स्ट है 28 जुलाई, और 28 जुलाई को मनाया जाता है विश्व हेपेटाइटिस डे, याद रखिएगा, विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है 28 जुलाई को। नेक्स्ट है 29 जुलाई। 29 जुलाई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। और दोस्तों अगर आपसे पूछे कि बाघों की जो संख्या है वो किस राज्य में सर्वाधिक है, तो आप लोग याद रखिएगा वो एमपी में सबसे ज़्यादा है, और इसीलिए दोस्तों एमपी को टाइगर स्टेट कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है 6 अगस्त। दोस्तों 6 अगस्त मनाते हैं हिरोशिमा दिवस। दोस्तों हिरोशिमा दिवस क्यों मनाया जाता है? दोस्तों हिरोशिमा में जो विश्व युद्ध चल रहा था उस दौरान अमेरिका ने बम गिराया था, उससे भयंकर तबाही हुआ था और उस दिन का जो दर्दनाक घटना घटित हुआ था उस वो घटना ज़िंदगी में कभी नहीं आए, इसकी याद में मनाया जाता है 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस। याद रखिएगा 6 अगस्त और 9 अगस्त, 6 अगस्त और 9 अगस्त दोनों ही इंपॉर्टेंट है। नागासाकी दिवस, वो वहाँ पर भी बम गिराया गया था अमेरिका के द्वारा ही। और अगर पूछिए कि हिरोशिमा में जो बम गिराया था उसका क्या नाम था, वो था लिटिल बॉय, और जो नागासाकी में बम गिराया था वो था फैट मैन। नेक्स्ट है दोस्तों 9 अगस्त। दोस्तों 9 अगस्त को मनाया जाता है विश्व आदिवासी दिवस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है 12 अगस्त। दोस्तों 12 अगस्त को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। और अगर पूछे राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है तो 12 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस, और 12 अगस्त को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय, मतलब राष्ट्रीय वाला जनवरी को है, अंतर्राष्ट्रीय वाला अगस्त को है। नेक्स्ट है दोस्तों 12 अगस्त को ही मनाया जाता है और एक दिवस है विश्व हाथी दिवस। दोस्तों याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है विश्व हाथी दिवस। नेक्स्ट है दोस्तों 29 अगस्त। दोस्तों 29 अगस्त है राष्ट्रीय खेल दिवस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों ये राष्ट्रीय खेल दिवस जो है हम लोग मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन के उपलक्ष्य पर मनाते हैं, तो याद रखिएगा राष्ट्रीय खेल दिवस है 29 अगस्त। नेक्स्ट है 5 सितंबर। दोस्तों 5 सितंबर को मनाया जाता है शिक्षक दिवस, आप लोग सभी जानते हैं। और याद रखिएगा विश्व विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है 5 अक्टूबर को, ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। ये यूनाइटेड नेशन की तरफ से मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिए। नेक्स्ट है 8 सितंबर। दोस्तों 8 सितंबर को मनाया जाता है, 8 सितंबर को मनाया जाता है विश्व साक्षरता दिवस, ठीक है, याद रखिएगा, ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है 14 सितंबर। दोस्तों 14 सितंबर को मनाते हैं हम लोग राष्ट्रीय हिंदी दिवस, और जो विश्व मनाता है वह 10 जनवरी को मनाते हैं विश्व हिंदी दिवस। तो याद रखिएगा दो दो सवाल अलग अलग है, है ना। चौदह को मनाते हैं हम लोग राष्ट्रीय हिंदी दिवस, और यूएन मनाता है दस जनवरी को राष्ट्रीय विश्व हिंदी दिवस। नेक्स्ट है पंद्रह सितंबर। दोस्तों पंद्रह सितंबर है लोकतंत्र दिवस और जुगाड़ू दिवस। दोस्तों जुगाड़ू दिवस का मतलब क्या है? इंजीनियर्स डे, याद रखिएगा। तो नेक्स्ट है दोस्तों, दोस्तों नेक्स्ट सवाल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको हर सेट में कोई ना कोई एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिलता है। तो 6 अगस्त है दोस्तों ओजोन दिवस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है 27 सितंबर है विश्व पर्यटन दिवस, ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्व पर्यटन दिवस। नेक्स्ट है 29 सितंबर। दोस्तों 29 सितंबर को है विश्व हृदय दिवस, याद रखिएगा विश्व हृदय दिवस मनाते हैं हम लोग 29 सितंबर को। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है 2 अक्टूबर। दोस्तों 2 अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाते हैं, याद रखिएगा। और ये यूनाइटेड नेशन की तरफ से मनाया जाता है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों जो आठ अक्टूबर है वो हम लोग एयरफोर्स डे के रूप में मनाते हैं, ठीक है, एयरफोर्स डे के रूप में मनाते हैं आठ अक्टूबर को। नेक्स्ट है ग्यारह अक्टूबर। दोस्तों ग्यारह अक्टूबर को मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। दोस्तों आप लोग पहले पढ़े कि राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाते हैं। राष्ट्रीय बालिका दिवस हम लोग मनाते हैं चौबीस जनवरी को, और ये अंतर्राष्ट्रीय वाला बालिका दिवस मनाते हैं ये ग्यारह अक्टूबर को, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है पंद्रह अक्टूबर। दोस्तों पंद्रह अक्टूबर को मनाते हैं छात्र दिवस और नवाचार दिवस। दोस्तों ये जो छात्र दिवस है वो ए पी जे अब्दुल कलाम के जन्मदिन के उपलक्ष्य पर मनाते हैं, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है अभी। दोस्तों ये इसको आप स्टार मार्क कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सोलह अक्टूबर को किस रूप में मनाते हैं? विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाते हैं। दोस्तों हम लोग सोलह सितंबर पढ़े, सोलह सितंबर को क्या था? ओजोन डे, और सोलह अक्टूबर यानी एक महीना बाद खाद्य दिवस है। नेक्स्ट है चौबीस अक्टूबर। दोस्तों चौबीस अक्टूबर को मनाते हैं United Nation day, very very important है। दोस्तों स्टार मार्क लगा के रखिएगा, यूनाइटेड नेशन है चौबीस अक्टूबर। हम्म फिर दोस्तों हम लोग देखते हैं पाँच नवंबर। दोस्तों पाँच नवंबर को हम लोग मनाते हैं विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, ये भी इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पाँच नवंबर को मनाते हैं विश्व सुनामी जागरूकता दिवस। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं दोस्तों, ये देखते हैं उन्नीस नवंबर। दोस्तों उन्नीस नवंबर को हम लोग मनाते हैं विश्व शौचालय दिवस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा। विश्व शौचालय दिवस हम लोग मनाते हैं उन्नीस नवंबर। नेक्स्ट है दोस्तों छब्बीस नवंबर। दोस्तों छब्बीस नवंबर को हम लोग मनाते हैं संविधान दिवस, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है संविधान दिवस छब्बीस नवंबर को। और छब्बीस नवंबर को ही हम लोग मनाते हैं राष्ट्रीय दूध दिवस, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। और दोस्तों हम लोग एक जून को मनाते थे, एक जून को मनाते थे विश्व दूध दिवस, और ये राष्ट्रीय दूध दिवस है छब्बीस नवंबर को, ठीक है। नेक्स्ट है, मतलब आपको, आप इसको कैसे याद कर सकते हैं दोस्तों, ऐसे आप याद सकते हैं संविधान, संविधान मतलब होता है दोस्तों अधिकार का बात, तो दोस्तों दूध पीना भी हम लोग का जन्मसिद्ध अधिकार है, ऐसे करके आप लोग याद रख सकते हैं। एक दिसंबर दोस्तों, एक दिसंबर है विश्व एड्स दिवस। दोस्तों ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट डे है, इसलिए आप इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों चार दिसंबर। दोस्तों चार दिसंबर को हम लोग मनाते हैं नौसेना दिवस, ठीक है।
फिर दोस्तों पाँच पाँच दिसंबर को मनाते हैं हम लोग विश्व मृदा दिवस। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दोस्तों जो खाद्य दिवस है, ओजोन दिवस है, मृदा दिवस है, उपभोक्ता दिवस है, इसको आप लोग याद रखिएगा। और पर्यावरण दिवस है, फिर पृथ्वी दिवस है, वो उसको याद रखिएगा। विश्व जल दिवस है, वो सबको अंडरलाइन करके पहले लग लिख लीजिए कॉपी में और ये सबको पढ़िएगा ज़रूर। नेक्स्ट है दस दिसंबर। दोस्तों दस दिसंबर है मानवाधिकार दिवस। दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। दस दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, या, यानी यूनाइट जो है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। नेक्स्ट सवाल है सोलह दिसंबर। दोस्तों सोलह दिसंबर को मनाते हैं विजय दिवस। दोस्तों सोलह दिसंबर को हम लोग मनाते हैं विजय दिवस। ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। सोलह दिसंबर को हम लोग मनाते हैं विजय दिवस। दोस्तों आगे देखते हैं, आगे है दोस्तों चौबीस दिसंबर। दोस्तों चौबीस दिसंबर को मनाते हैं राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको आप जरूर पढ़िएगा क्योंकि ये सवाल बहुत बहुत एग्जाम में आया है। नेक्स्ट है दोस्तों पच्चीस दिसंबर। दोस्तों पच्चीस दिसंबर क्रिसमस मनाते हैं, लेकिन आप लोग को क्रिसमस तो आप सबका माइंड में रहते ही है। आप लोग याद रखिएगा पच्चीस दिसंबर सुशासन दिवस। और दोस्तों ये सुशासन दिवस मनाते हैं अटल बिहारी वाजपेयी, जो हम लोग के पूर्व प्रधानमंत्री थे, उनके जन्मदिन के उपलक्ष्य पर। ठीक है, तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको बहुत बहुत हेल्प मिला है। और अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और वीडियो को थोड़ा बहुत अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, वंदे मातरम।